Hello everyone, welcome to Vyas Edification. This is Shivaji Raje और I am second year student at IIT Bombay. और आज आपके लिए एक बहुत खास बातचीत लेके आया हूँ, ask SM sir. इस बातचीत में हमारे साथ हैं हमारे प्रिय SM sir. बहुत लोगों के लिए बहुत परिचित चेहरे होंगे ये। सर को वैसे किसी परिचय की जरूरत नहीं है, kota के one of the most most popular teacher. उसके अलावा जो बच्चे नए हैं, जो SM sir को अभी इतना नहीं जानते हैं, इन सर के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन अगर मैं दूं तो सर ने 1998 में अपनी IIT Bombay से डिग्री लेके सर kota आए। kota में जो उस समय यहाँ पर एकमात्र जो ढंग की कोचिंग चलती थी बंसल क्लासेस, बंसल क्लासेस को ज्वाइन किया। और उस समय chemistry का इतना ट्रेंड नहीं रहता था, chemistry के लिए बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं होता था कि फैकल्टीज होते थे और पढ़ाते थे उसको प्रॉपरली। सर आए और sir was the first IITian जो बाहर से kota माइग्रेट किए थे और यहाँ पे पढ़ाना स्टार्ट किया था। फिर सर ने पूरा chemistry का एक जो सिस्टम था क्रिएट किया, सब्जेक्ट्स का जो होता है ना डीपीपी शीट, बिल्कुल जीरो से स्क्रैच से स्टार्ट करके उसको बनाया। सर ऑल्सो लाइक जो चार फाउंडेशन फादर माने जाते हैं kota के, one of is SM sir, one of the father is SM sir. और उसके अलावा उसके बाद सर ने बंसल क्लास में पढ़ाया। 2000 में जो kota के लिए कहीं ना कहीं टर्निंग ईयर था, जिस साल बंसल क्लासेस से ए I R one two seven आई थी, वो मानते हैं कि kota के इतिहास में सबसे क्रूशियल ईयर था kota के लिए। और उन तीनों बच्चों, और तीनों क्या फॉर that matter, वहां से 12-13 ranks आई थी टॉप 100 में, सर के बैच से रैंक थी, वो सर ने मेंटर किया था उन बच्चों को। उसके बाद सर का बंसल के साथ करियर रहा। उसके बाद सर ने अपनी खुद की इनसाइट शुरू की, इनसाइट कोचिंग थी, उसको लगभग 9-10 साल चलाने के बाद सर रेजोनेंस में chemistry के एचओडी रहे पूरे 10 साल के लिए, अराउंड आई थिंक सर 10 साल या रफली 10 साल। और कहीं ना कहीं अब vyas edification स्टार्ट किया और vyas edification एक बहुत शानदार प्लेटफॉर्म है आपकी नीट, IIT, JEE, KVPY, NTSE किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। बहुत एकेडमिक एक्सीलेंस, सर के 25 साल का एक्सपीरियंस और इस सब के साथ इंक्लूडेड है हमारा vyas edification और हर फॉर्म में अवेलेबल है हम digital classroom programs, all that thing. तो आज की बातचीत से फोकस करते हुए आज हम किस बारे में बात करेंगे? आज हम बात करेंगे जो बच्चे मेंस देकर आ चुके हैं, मेंस उनका खत्म हो चुका है, जैसा भी गया हो, अच्छा बुरा एवरेज कुछ भी लगता हो, अब आपको एडवांस के लिए क्या कर सकते हैं, एडवांस की प्रिपरेशन करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, क्या उसकी स्ट्रेटजीज हो सकती हैं, क्या टिप्स हो सकती हैं। तो आज हम इस पूरे कन्वर्सेशन में उसके बारे में बातचीत करेंगे। इसको पूरा ध्यान से सुनिए, क्या पता आपके लिए क्या चीज़ बिल्कुल चमत्कार की तरह निकल के आ जाए। जैसा कि हम जानते हैं कि कहीं ना कहीं बच्चे मेंस अपने चारों मेंस शिफ्ट दे चुके हैं, कहीं ना कहीं अब बच्चे एडवांस की तरफ देख रहे हैं, एडवांस के मुंह देख रहे हैं। अब इसमें बहुत सारे बच्चे सर जैसे 99% प्लस वाले बच्चे हैं, 98% प्लस वाले बच्चे हैं, वो काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं कि हाँ ठीक है मेरी 98 99% आ लगी, थोड़ी सिक्योरिटी भी हो गई उनको कि ठीक है एनआईटी वगैरह मिल जाएगी, तो वो एडवांस को अच्छी नज़र से देख पा रहे हैं। लेकिन सर ऐसे बच्चे जिनकी मान लीजिए 95% आई है, तो वो बच्चे क्या थोड़े से कंफ्यूज हैं सर। किस मामले में कंफ्यूज हैं? वो इस मामले में कंफ्यूज हैं कि उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि उनको एडवांस की प्रिपरेशन करनी चाहिए कि क्योंकि होता क्या है कि सर एडवांस से तो सिर्फ IIT मिलती है कहीं ना कहीं, मेजरली देखें तो, तो उनको लगता है कि 95 परसेंटाइल आई है, कुछ 50-60 हज़ार रैंक आई है, तो उनको एडवांस की प्रिपरेशन करनी भी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे सेक्शन रहते हैं उनको वो कॉन्फिडेंस नहीं होता, काइंड ऑफ लगता है कि हम नहीं कर पाएंगे। तो क्या कहना चाहेंगे सर आप इस बारे में, उनको तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए?
मैं एक क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे, है ना। एक तो ये है कि जैसे आपने कहा कि मुझे IIT Bombay जाना है, आप IIT Bombay में ही पढ़ रहे हैं, है ना, ठीक है, कोविड के कारण वहाँ नहीं जा पाए, लेकिन अगर जाना है, है ना। अब आप अगर ट्रेन में बैठने के पहले, क्योंकि kota से तो प्लेन जाता नहीं, ट्रेन ही जाती है, लगातार आपको ये डाउट आएगा कि ट्रेन पहुंचेगी या नहीं, ना पहुंची तो क्या होगा, कहीं मैं बीच में उतर गया तो क्या होगा, कहीं टीटी ने मुझे बीच में उतार दिया तो क्या होगा। ये कोई प्रश्नावली नहीं है। अगर आप बैठेंगे ही नहीं तो पहुंचेंगे ही नहीं, बैठेंगे तभी एक संभावना पैदा होगी कि पहुंच पाएंगे। तो कोई भी विद्यार्थी, जैसे अब आपका 90 परसेंटाइल है, मैं तो कहता हूँ 90, 92, 93 परसेंटाइल जितना भी है, हो सकता है आपको लगता है वो कम है, है ना, लेकिन अगर आप मेन का एग्जाम देने के बाद एडवांस की तैयारी ही नहीं करेंगे और एडवांस देंगे ही नहीं, तो गारंटी है कि आप उसमें सफल तो नहीं हो सकते। तो अटेम्प्ट कीजिए अपना, जा क्या रहा है, मेन तो हो चुका। ऐसा होता कि भैया एडवांस देंगे तो हमारा मेन बिगड़ जाएगा, एडवांस के देने के अगर लो स्कोर आ गया तो मेन में भी हमारी परसेंटेज डाउन कर दी जाएगी, ऐसा तो कुछ भी नहीं है ना, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो हमें पूरी तैयारी से, क्योंकि अब और कोई काम नहीं बचा, यही पढ़ना है, तो पूरे जी जान से और स्मार्टली एडवांस के पैटर्न को बहुत अपने को समझदारी से देखना चाहिए कि इसमें हम बहुत ज़्यादा पचड़े में पड़े बगैर असली चीज़ क्या निकाल सकते हैं, जिससे हम फोकस करके मिनिमम एटलीस्ट इतने तो मार्क्स ले आएं कि हम टॉप 10,000 में सेलेक्ट हो जाएं। अगर सिलेक्शन के लाले पड़े हैं तो सबसे पहले तो अपने को बेयर मिनिमम सिलेक्शन इंश्योर करना चाहिए। और इतने वर्ष पढ़ाने के बाद मेरी तो सबसे पहले एडवाइस ये है कि हर बच्चा, भले ही वो जेई रैंक 1 का कंटेंडर क्यों ना हो, सबसे पहले उसको यही फिक्स करना चाहिए कि भाई आएगी रैंक 1, कोई रोक नहीं रहा आपको, हाँ पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन एटलीस्ट ये मेक श्योर कर लें कि भैया 10,000 तक तो पहुंच जाएं। हर साल बहुत अच्छे, बहुत मेधावी ऐसे व्यक्तियों को मैंने देखा है, विद्यार्थियों को, जो कई बार इस चीज़ को एस्टिमेट नहीं कर पाते कि उनको उनकी अल्टीमेटली किस रेंज में रैंक आ सकती है, है ना। जैसे जो kota जैसी जगह हैं जहाँ पे बहुत कंपटीशन है, उनको तो आत्मज्ञान हो जाता है, लेकिन मान लीजिए आप छोटे-छोटे आइसोलेटेड पॉकेट्स में कहीं हैं जहाँ आप थ्रू आउट टॉपर रहे हैं, तो आपके मन में एक होता है कि भाई रैंक 1 तो मैं ही हूँ, और पता चलता है कि रैंक 10,000 भी नहीं आई।
तो रैंक 1 के चक्कर में हो सकता है भाई, वो हो सकता है वो बच्चा टॉप 200, टॉप 500, टॉप 5000 का भी हो सकता था। मैं तो कहता हूं अगर आपकी 9999 भी रैंक भी आ सकती है तो it is better than not getting selected ना। तो पहले उसको इंश्योर करिए अपनी स्ट्रेटजी में, और वो एक दिन में हो जाता है तो एक दिन में इंश्योर हो जाए, आपको 15 दिन लगते हैं तो 15 दिन है, और उसके बाद धीरे-धीरे आपको अपनी रैंक इंप्रूव करने की तरफ काम करना चाहिए। और एक महीना बहुत है, अभी तो टाइम है, आप निश्चित रूप से फोकस करेंगे तो ये काम बिल्कुल हो जाएगा।
ओके सर। सर इसी कंटेक्स्ट में कहीं ना कहीं, अ, जो बच्चे ट्वेल्थ, मतलब इस समय इस साल ट्वेल्थ दिया उन्होंने, जो भी बोर्ड का रहा है, बोर्ड ने पास कर दिया, तो उसके बाद सर उन बच्चों के लिए कहीं ना कहीं उन्हें जैसे पता भी है कहीं ना कहीं कि भाई एडवांस में मेरा कुछ ज़्यादा नहीं हो सकता, तो कहीं ना कहीं सर उनको रिपीटर में ये चीज़ फ़ायदा दे सकती है कि भाई उन्होंने जैसे एडवांस अच्छे से प्रिपेयर किया और मेहनत करके, अ, प्रिपरेशन के साथ दिया है एडवांस, तो रिपीट जब वो करते हैं बच्चे तो उनको उसमें कुछ बेनिफिट हो सकता है क्या?
रिपीटर्स को एक बेनिफिट तो ज़रूर होता है, और वो ये कि उन्होंने बेसिक डेफिनेशन और फॉर्मूले एक बार ढंग से देख लिए होते हैं। अगर बेसिक डेफिनेशन और फॉर्मूले हमें याद हैं तब तो ये हमारे बहुत काम आता है, और अगर बेसिक डेफिनेशन और फॉर्मूले हमें याद नहीं हैं तो जब हम नया चैप्टर भी पढ़ते हैं तो हमें दिक्कत होती है। तो यस, अगर एक बार आपने विहंगम दृष्टि से पूरा का पूरा सिलेबस देख रखा है तो विच इज़ गुड। अब यहाँ पर क्या है कि ये साल बहुत ही अजीब है, ये तो मैंने एक जेनरिक सलाह दी। अजीब इसलिए है क्योंकि जो एग्जाम मई में निपट जाता था वो अक्टूबर तक जा रहा है। अब अगर मान लीजिए आप तो ऐसे बच्चे के बारे में प्रश्न कर रहे हैं, जहां तक मैं समझता हूं कि ट्वेल्थ का एग्जाम उसने दे दिया और ट्वेल्थ का देने के बाद अब उसको, अ, अगले साल रिपीट करने की आकांक्षा है। ऐसे केस में अब वैसे तो वो जो करना है कर चुका है, है ना, लेकिन अच्छा ही होता कि फिर वो तसल्ली से साल भर पूरा रिपीट करे, क्योंकि जेई का सिलेबस साल भर लेता है खत्म करने में। अगर अक्टूबर तक वो एडवांस की तरफ डिस्ट्रैक्टेड रहेगा, और कई बार क्या होता है कि हम बेसिक्स पे काम नहीं करते, हमको लगता है ये इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं तो हश हश करके हम इनको लैप अप करके जैसे तैसे कर लें, निपटा दें, है ना। तो आप अक्टूबर तक तो निपटाते रहे, और फिर नवंबर, दिसंबर और जनवरी में आपको फिर हड़बड़ी लग जाएगी कि अरे अगले साल का महीना आ गया, है ना। तो फिर 3 महीने या फरवरी में भी कर ले तो 3 महीने 4 महीने में कौन सा चमत्कार होना है। अगेन आपके पास जो 8 महीने का एक लमसम टाइम था, यदि आपने उसको 4 महीने और 4 महीने के 2 टुकड़ों में तोड़ दिया और 4 महीने रैंडम केओस में चले और फिर 4 महीने उसके बाद फिर केओस में ही चलेंगे। क्यों? क्योंकि हम टेंस हो जाएंगे, अरे पूरा सिलेबस बाकी 4 महीने में कैसे होगा। तो वो अगर आप ऑलरेडी रीजनेबली वेल प्रिपेयर्ड हैं तब तो ये टाइम है कि आप एडवांस की अच्छे से तैयारी करें। अगर आपको बिल्कुल क्लियर है कि हम मतलब बिल्कुल भी अच्छी तैयारी नहीं है, तो अभी सिर्फ फॉर the sake of कि मैं एक एक्सपीरियंस लूँ कि मैं एडवांस देकर मुझे मज़ा आएगा, हम मज़ा आएगा तो जाके दे जाएगा, है ना। लेकिन एक महीना उसके लिए बर्बाद ना करें, बल्कि उस एक महीने में जो अगले साल के हिसाब से चैप्टर ढंग से हो सकते हैं उनकी बिल्कुल एडवांस के हिसाब से अच्छी तैयारी करें और ये टारगेट रखें कि जब मैं इस साल एडवांस के एग्जाम देने जाऊंगा तो एटलीस्ट वो पोर्शन मैं बहुत अच्छे से करके जाऊंगा। जैसे ऑनलाइन है तो ऑनलाइन में तो अब ये फैसिलिटी भी है कि आप बहुत कुछ चुन सकते हैं ना, एक कोई फिक्स शेड्यूल तो है नहीं। आप जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं physics में, chemistry में, maths में, जिनकी बहुत वेटेज है और जो डूएबल है एक महीने में, उनको पूरी डिटेल में ढंग से एडवांस के लायक तैयार करके, बेसिक से एडवांस प्रॉपर फिनिश करके तब हम जाएं, हमें फायदा हो जाएगा। अब चाहे तो मैं बता भी सकता हूँ टॉपिक्स, या जब अंत में जब हम सारे टॉपिक्स की बात करेंगे तो उसमें मैं अच्छे वेटेज वाले टॉपिक्स की बात करूंगा जो शॉर्ट में और अधिक वेटेज के हैं, तो आप उनको कर डालो पहले एक महीने में, तो आपको उससे भी फायदा हो जाएगा। दोनों जगह फायदा होगा, अभी भी और अगले साल।
डुएबल है मतलब कि भाई भले ही एक मंथ है, वेटेज अच्छा है उनका और पूछती है iit तो।
हाँ, तो एटलीस्ट उनको तो कर लेना, ताकि वहां पे भी अपना एक वैलिडेशन हो जाएगा ना कि हमने, हमने तो अब अगले साल तो हम एग्जाम देने जाएंगे, पर इस साल भी बीच में एडवांस पड़ रहा है, तो उसमें क्या गुल खिले वो तो पता लग जाएगा।